शाहरुख खान इन दिनों बैक टू बैक फिल्मों में व्यस्त हैं। जनवरी 2024 में वो बेटी सुहाना खान के साथ किंग नाम की एक फिल्म शुरू करने जा रहे हैं। उसके बाद वो टाइगर वर्सेस पठान में काम करेंगे। इसके अलावा उनके पास करण जौहर के साथ भी एक एक्शन फिल्म करने की खबरें हैं। इसी बीच उनकी एक नई फिल्म साइन करने की खबरें चल निकली है। बताया जा रहा है कि शाहरुख खान जल्द ही इस फिल्म पर काम शुरू करने वाले हैं, जो कि फर्जी खबर लग रही है। एक सोशल मीडिया हैंडल ने खबर चलाई है कि शाहरुख खान Raees fame director राहुल ढोलकिया के साथ एक फिल्म करने जा रहे हैं। ये प्रोजेक्ट एकदम लॉक होने की कगार पर हैं। इस फिल्म में शाहरुख खान के साथ कैटरीना कैफ लीड रोल करेंगी। शाहरुख खान फिल्म में एक्टिंग करने की साथ साथ इसे प्रोड्यूस भी करेंगे। हालांकि यह खबरें किसी भी एंगल से सही नहीं लग रही है। पहली बात तो यह है कि शाहरुख खान अभी पैन इंडिया लेवल का सक्सेस एंजॉय कर रहे हैं। वो उन्हीं डायरेक्टर्स के साथ काम करना चाहते हैं जो दर्शकों को बड़े तबके को आकर्षित करते हो, मसलन डायरेक्टर एटली, राजकुमार हिरानी, सिद्धार्थ आनंद। इसी वजह से उन्होंने डॉन तीन में काम करने से इनकार कर दिया, क्योंकि उसमें पठान जवान जितनी बड़ी हिट होने की गुंजाइश नहीं थी। ऐसा उस फ्रेंचाइज की पिछली दो फिल्मों की बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस के आधार पर कहा जा रहा है। हालांकि raees को डोट लेकर शाहरुख खान के फैंस का मानना है कि वो खालिस मसाला पिक्चर थी, वो बहुत बड़ी हिट हो सकती थी, लेकिन उसकी रिलीज टाइमिंग गलत थी, इसीलिए वो उम्मीद के मुताबिक ज़्यादा परफॉर्म नहीं कर पाई। बीच बीच में raees शाहरुख खान की दो एक ही बीच से निकलने वाली क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल होती रहती है। शायद इसी वजह से ये खबर चल निकली कि शाहरुख खान दोबारा राहुल ढोलकिया के साथ फिल्म करने जा रहे हैं। राहुल ढोलकिया क्लासिक टाइप के फिल्म मेकर हैं। उन्होंने नेशनल अवार्ड विनिंग फिल्म परजानिया बनाई। पिछले दिनों वो तापसी पन्नू को लेकर वुमन क्रिकेट टीम की कप्तान राजा मिताली की बायोपिक शाबाश मिठू डायरेक्ट कर रहे थे। वहीं हाल ही में कैटरीना ने अपनी आने वाली फिल्मों को लेकर इंटरव्यू दिया। इसमें उन्होंने अली अब्बास जफर के साथ एक्शन फिल्मों को लेकर बात की, मगर कहीं भी शाहरुख खान के साथ फिल्म करने का जिक्र नहीं किया। ऐसे में शाहरुख खान, कैटरीना और राहुल की फिल्म की बात कहां से आई किसी को नहीं पता। वैसे तो आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।